ABPS NEWS.
नमस्कार, ABPS NEWS में आपका स्वागत है और आज हमारे साथ हैं चर्चा करने के लिए भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश उपाध्यक्ष श्री दयाशंकर जी, जिनसे हम चर्चा करेंगे कि गांव में विकास कहां पहुंचा है और कहां पर पहुंचना चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं प्रदेश उपाध्यक्ष जी भी गांव से ताल्लुक रखते होंगे और गांव को लेकर कभी ना कभी इनके मन में तमाम सवालात आते होंगे। तो बात करते हैं प्रदेश उपाध्यक्ष जी से। प्रदेश उपाध्यक्ष जी, आपका हार्दिक स्वागत है हमारे चैनल में। गांव को मौजूदा स्थिति में आप कहां लेते हैं?
देखिए, भारत गांव का देश है। आज भी भारत की सत्तर प्रतिशत से अधिक आबादी गांव में बसती है और आज़ादी के सत्तर वर्षों में गांव को बहुत ही उपेक्षित किया गया, जिसके कारण गांव से पलायन शहरों की तरफ हुआ। गांव में जो हमारी जो परंपरागत जो रोजगार था वो भी धीरे धीरे समाप्त हो गया। लोग गांव छोड़ करके शहर की तरफ गए और गांव का और भी विकास अवरुद्ध होता गया। लेकिन इतने वर्षों के बाद जब मोदी जी देश के प्रधानमंत्री बने तो उन्होंने पहले दिन ये कहा कि हमारी सरकार ये गरीबों के लिए है और उन्होंने बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आप ये सोचेंगे कि ये देखने में बहुत छोटी लगती हैं लेकिन बहुत बड़ी चीज़ है। जैसे मैं एक उदाहरण के रूप में आपसे कहूं कि शौचालय, आज ग्रामीण क्षेत्रों में शौचालय का सबसे ज़्यादा अभाव है। हमारी माताएं बहनें आज भी शौच के लिए सड़क के किनारे, रेलवे लाइन के किनारे शौच जाने के लिए बाध्य रहती हैं। मोदी जी स्वच्छता के माध्यम से उन्होंने पूरे देश को एक संदेश दिया। आज 12 करोड़ से ज़्यादा उन्होंने पूरे देश में शौचालय का निर्माण किया। कई ऐसे विधानसभा में, कई ऐसे गांव ग्राम सभा हैं जहां हम लोग के भी विधानसभा हमारी पत्नी जहां से मिले हैं। कई ऐसे गांव हैं जो लखनऊ की राजधानी से सटी हुई होते हुए लखनऊ राजधानी के एक हिस्सा है सुरेंद्रनगर विधानसभा, लेकिन यहाँ के भी गांव की हमारी माताएं बहनें शौच के लिए बाहर उनको जाना पड़ता था, खुले में शौच करती थी। जब गाड़ी की लाइट अंधेरे में या सुबह में भोर में गाड़ी, अब क्या गुजरती होगी उन पर, किसी ने कभी सोचा इसके बारे में? लेकिन मोदी जी ने सोचा। आज मोदी जी ने कहा कि नहीं, अब खुले में शौच नहीं होगा। इसके लिए चाहे भारत सरकार की कितने भी पैसे देने पड़े, लेकिन हर हर ग्राम को ओडीएस स्कीम में लाइए, हर घर में जो है शौचालय हो, उसके लिए उन्होंने बहुत ही क्रांतिकारी कदम उन्होंने उठाई। और आप देखे होंगे उत्तर प्रदेश में हमारे योगी जी की सरकार ने बहुत ही तेजी के साथ हर ग्राम को चयनित करके उन्होंने कहा कि भाई आप जो भी वो उसका पूरा रिकॉर्ड लाइए कि उस गांव में कितने घर ऐसे बचे हों जिस घर में शौचालय है और कितने ऐसे घर हों जिसमें शौचालय नहीं है, उनको प्राथमिकता के आधार पर शौचालय का निर्माण करिए। एक रुपया में आजीवन बीमा पॉलिसी, एक रुपया महीने पर, बारह रुपया साल में। भाई ये गरीब के लिए अब ये बताइए, एक रुपया कोई बहुत बड़ी चीज नहीं होती है, महीने में एक रुपया दें। यदि कल, कल कोई दुर्घटना हो जाता है, मैं एक बार बहराइच में था, पार्टी के काम के लिए गया हुआ था, वहां पर एक व्यक्ति का एक्सीडेंट हो गया साइकिल से, साइकिल से जा रहा था। वहां के जो बाद में पता चला कि उसके दोस्त ने उसके अकाउंट से 200 कुछ रुपया ट्रांसफर कर दिया और उसका वो पॉलिसी हो गई थी। और डीएम साहब ने उस समय के तत्कालीन डीएम ने कहा कि 2 लाख रुपया भाई इसको मिलेगा। ये कितनी बड़ी बात है, गांव के आदमी के, जहां गरीब आदमी है उसको कफन के लिए परेशान रहता है, और मोदी जी ने ऐसी स्कीम बना दी कि ऐसा कोई दुर्घटना होता है तो उसको 2 लाख रुपया मिलेगा, कोई अंग भंग होता है तो 30,000 रुपया मिलेगा। तो ये ग्रामीण परिवेश के लिए ये बीजेपी की सरकार। अभी रोजगार सृजन के लिए आपने देखा कौशल विकास, कौशल विकास के माध्यम से ग्रामीण जो लोग हैं उनको जैसे जिस जैसे मान लीजिए बढ़ई का काम है, लुहार का काम है, मैं इस तरह के जो ट्रेड है, ब्यूटिशियन का है, तो उसमें ज़्यादा रोजगार की संभावना है। तो उन्होंने इसको कहा कि इसको भाई ट्रेनिंग दीजिए और ट्रेनिंग के माध्यम से उनको रोजगार भी सृजन कराइए। तो आज कौशल विकास के माध्यम से आप देखिए लाखों हमारे युवाओं को, जो ग्रामीण क्षेत्र के युवा हैं, उनको रोजगार प्राप्त हो रहा है।
जैसे ग्राम पंचायत होती है उसका जो मुख्य केंद्र होता है वो ब्लॉक होता है। आज के समय में एक एक मतलब जो सचिव हैं वो 10-10, 12-12 ग्राम पंचायतें संभाल रहे हैं, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं पंचायतों में विकास के कार्य भी प्रभावित हो रहे हैं।
ये सही है, ये आपका एक कहना सही है कि हमारे बहुत सारे ग्राम पंचायतों में जो है ग्राम सचिव नहीं है, लेकिन अभी जोगी जी ने अभी जो 4 लाख वैकेंसी वो निकालने जा रहे हैं। अभी आपने देखा होगा आयोगों का उन्होंने गठन किया और अभी अधीनस्थ सेवा चयन का गठन हो चुका है और एक बहुत ईमानदार अधिकारी सी बी पालीवाल साहब को उन्होंने चेयरमैन बनाया है, उनकी एक अच्छी छवि है। आप देखिएगा ईमानदारी के साथ ये सभी भर्तियां की जाएंगी और आने वाले दिनों में ऐसा कोई ग्राम सभा नहीं बचेगा जिसका अपना सचिव ना हो।
हम कई जगह पर गए, वहां ग्राम प्रधानों ने सरकार की योजनाओं को बड़ा सराहा। लोगों ने भारतीय जनता पार्टी से बहुत ज्यादा उम्मीदें भी लगा रखी थी, कहीं ना कहीं गरीब आदमी के लिए उन्होंने योजनाएं खोली भी। जैसे ये योजना बनी कि शौचालय और आवास, इसके लिए रेता और बालू की जरूरत पड़ती है ग्राम पंचायत में या सड़क निर्माण हो। इसमें कई ग्राम प्रधानों ने यह बताया कि जब रेता बालू आ रहा होता है तो पुलिस पकड़ लेती है, सरकार ने इसकी अभी कोई व्यवस्था नहीं करी।
नहीं देखिए, जो नई खनिज नीति जो है बन गई है और उसके माध्यम से हर जिलों में अब टेंडर भी हो चुका है। कुछ परेशानियां रही पिछले दिन कुछ समय में, क्योंकि ये सही है कि लोगों को परेशानी हुई उसके लिए, रेता के लिए। लेकिन पिछली सरकारों ने जिस तरह से एक लूट मचा रखी थी, एक पूरा एक सिंडिकेट बना करके पूरा जिले के जिले जिस तरह का दोहन कर रहे थे, आ, आप ये समझिए पर्यावरण को भी नुकसान कर रहे थे। जहां उनको खुदाई करनी है उन, उनकी अनुमति कम थी, ज़्यादा खुदाई कर ले जाते थे। तो इससे हमारी जो नदियों के भी स्थिति खराब हो रही थी, पर्यावरण पर संकट था। वन विभाग के बहुत सारे एरिया में भी ये लोग जाकर के खनन करते थे। तो एक नीति जोगी जी की सरकार ने बनाया और बहुत पारदर्शी। आप देखेंगे कि पहले मैक्सिमम खनन से 1600 करोड़ रुपया प्राप्त होता था, आप देखेंगे आपके कई हजार करोड़ रुपया मिलेगा। क्योंकि ये पैसे कहाँ जाते थे? ये पैसे जो है पिछली सरकार के लोग इसमें जो सिंडिकेट से के बांट लेते थे, कुछ आधा हमको दो आधा तुम लूटो। तो लेकिन ये सरकार तो भाई खाने वाली है, ना किसी को खाने देने वाली है। तो इसलिए थोड़ी सी परेशानी जरूर हुई, लेकिन आप ये समझिएगा कि आने वाले दिनों में ऐसी नीति बनने जा रही है कि बहुत ही सस्ते में एक न्यूनतम दर तय कर दिए जाएंगे कि भाई इसी दर पर आपको बिक्री करना है रेत का। ये नहीं कि मनमानी चलेगी कि आप जब मर्जी चाहे जितने में आप बेचेंगे, क्योंकि मोनोपोली नहीं होने देना है। क्योंकि जोगी जी किसी की मोनोपोली नहीं करने वाले हैं, न किसी को वर्चस्व रखना चाहते हैं वो, न किसी की उपेक्षा करना चाहते हैं। वो तो मोदी जी के नारे को सबका साथ सबका विकास करना चाहते हैं।
जैसे स्वाति सिंह जी के पास में आठ विभाग हैं, उस माध्यम से, और आप भी एक जिम्मेदार नेता हैं, भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश उपाध्यक्ष का पद है आपके पास, तो किसानों के लिए कोई ऐसी योजना लाने के लिए आप अपनी आवाज़ उठाएंगे या ऊपर तक आवाज़ पहुंचाएंगे जिससे ग्रामीण क्षेत्र के लोगों को कुछ राहत मिल सके?
देखिए, पहले तो आप किसानों के लिए ये सरकार सबसे ज़्यादा चिंतित है। सरकार बनने के बाद पहली कैबिनेट में जोगी जी ने अड़तीस हजार करोड़ रुपया केवल किसानों को उन्होंने दिया। जो हमारे छोटे किसान थे, जो कर्ज ले लिए थे, कर्ज में डूबे हुए थे, परेशान थे, उनको उन्होंने कर्ज माफी किया। जो एक तरह से जो खजाना मिला, खाली खजाना मिला, सब लूट लिए थे पिछली सरकारों के लोगों ने, लेकिन फिर भी जोगी जी ने अपने मैनेजमेंट से अड़तीस हजार करोड़ रुपया किसानों को उन्होंने कर्जा माफ किया। दूसरा, आपने देखा होगा उन्होंने किसानों के लिए एक अलग से मुख्यमंत्री एक योजना चला रहे हैं कि जहां किसानों के लिए त्वरित कोई कार्रवाई करनी हो तो उस निधि के माध्यम से उन पर किया जाए। तीसरा, आपने मंडी परिषद में आप किसानों के बेटों को पढ़ाने के लिए, उनको चिकित्सा के लिए, या कोई बहुत वो अच्छे खेल में और प्रदर्शन कर रहे हैं, उनको आर्थिक सहायता नहीं है, उसको देने के लिए बहुत सारी स्कीम मंडी परिषद के द्वारा भी लागू की गई है।
आजकल समाजवादी पार्टी की राजनीति आलू पे आ गई है। आलू के संदर्भ में भारतीय जनता पार्टी क्या सोचती है? आप प्रदेश उपाध्यक्ष हैं, इसलिए ये आपसे।
कि वो क्या कहेंगे, माननीय अखिलेश जी पाँच साल सरकार चलाए और वहाँ से वो आते हैं जहाँ आलू बहुत पैदा होता है। भाई कन्नौज और मैनपुरी और ये फर्रुखाबाद एरिया जो है ये आलू की सबसे बड़ी उपज का क्षेत्र है। लेकिन उन्होंने पाँच साल में कुछ नहीं किया, एक ढेले का काम नहीं किया और वो आठ महीने में सब हिसाब ले लेना चाहते हैं। तो अभी योगी जी की सरकार ने, आपने देखा होगा कि जो इन्वेस्टर मीट जो होने जा रही है बीस इक्कीस बाईस को, उसमें उन्होंने हर जिले के लिए और एक एक, एक प्रोडक्ट के लिए उन्होंने ये सोच रखा है कि कहाँ की क्या विशेषता है। जैसे मान लीजिए फर्रुखाबाद में आलू ज़्यादा प्रोडक्शन होता है तो वहाँ पर आलू की प्रोसेसिंग यूनिट हो, कि जिससे प्रोसेसिंग यूनिट होगी तो हमारे जो किसान हैं उनकी आलू खरीदी जाएगी अच्छे दामों पर, फिर उसके बाद वो, वो अच्छे दामों पर उसका जो बाई प्रोडक्ट है वो बिकेगा। तो इसके लिए उन्होंने हर जिले को चयनित किया है। तो जैसे फर्रुखाबाद में आलू के लिए उन्होंने किया है, भाई कन्नौज के लिए सब्जी के लिए क्या है, तो इस तरह के चीजें जोगी जी सोच रहे हैं। अखिलेश जी ने कभी सोचा क्या? वो तो केवल आलू लिया करके उनके कार्यकर्ता विधानसभा पर फेंक दे रहे हैं। अरे भाई आ, ये, ये, ये किसानों का ये, ये स्थिति किसने पैदा किया? ये इन लोगों ने पैदा किया, मायावती और मुलायम सिंह के लोगों ने। आ, हम लोग तो उनको जो है अभी आठ नौ महीना में वो चीजें किए हैं जो सत्तर सालों में नहीं हुआ।
भारतीय जनता पार्टी की तरफ से किसानों के लिए, ग्रामीण जनता के लिए आपका कोई संदेश?
नहीं, देखिए हम लोग तो यही चाहेंगे कि जो हमारे जो किसान का बेटा अपने घर में रहे, अपने घर में ही उसको रोजगार मिले, उसको सम्मान मिले, उसकी खेती का सही दाम मिले जो उसकी उपज का, तो वहाँ रहेगा। जब गांव खुशहाल होगा तो देश खुशहाल होगा। गांधी जी कहते थे कि जब, जब तक ग्राम का विकास नहीं होगा तब तक इस देश का विकास नहीं हो सकता। और उसी को मोदी जी और योगी जी उसी अनुरूप काम कर रहे हैं। और हमारे जो भारतीय जनता पार्टी के प्रेरणा स्रोत माननीय दीनदयाल उपाध्याय जी ये कहते थे कि हर हाथ को काम और हर खेत को पानी, और आज मोदी जी और योगी जी ये इस नारे को साकार कर रहे हैं।
तो ये थे भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश उपाध्यक्ष श्री दयाशंकर जी, जिन्होंने हमारे साथ में गांव को लेकर चर्चा की और हम उम्मीद करते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश उपाध्यक्ष होने के नाते इस बात को ये हाई कमान तक पहुंचाने का काम करेंगे तो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार प्रदेश और केंद्र में बनी है वो किसानों के लिए काम करेगी, जिससे किसान आर्थिक रूप से तो शायद सुदृढ़ बनेगा ही, साथ ही उसका जीवन भी अच्छा होगा, ऐसी हम उम्मीद करते हैं। ABPS NEWS के लिए अजय प्रताप सिंह, लखनऊ।